प्रशल सापॉलिटिन के शुरूआत करीए इस वक्त की बड़ी खबर के साथ जब प्रधान मंत्री नरीद्र मूदी का वारानसी तौरा है आत्म निर्फर सुष्ट भारती योचना का शभारम प्रधान मंत्री नरीद्र मूदी करेंगे तो पीम मोदी आज वाराणरसीज में इसके शुरुआत करेंगे इसके साथ ही नौ मेडिकल कॉलेजों का लोकार पर भी प्रधान मंत्री नरेंज मोदी करेंगे तो दो हजार तीन सो उनतीस करोड की लागत से ये मेडिकल कॉलेज बनाए गए हैं कारक्रम में राजपाल आनंदी बेन पतेल और सीम योगी भी शामिल होंगे तो नौ मेडिकल कॉलेजों का लोकार पर करेंगे दो हजार दो सो उनतीस करोड की लागत से ये मेडिकल कॉलेज बनाए गए हैं प्रद्धानमंतरी नरीनरमोदी करेंगे मरीशी पर ज़ाधर जानकारी के साथ हमारत साथ स्टेट एडिटर आजिभर्ण कोड़ी फूललैंड पर जोगा है आज वारण सी तौरा प्रद्धानमंतरी नरीनरमोदी का अपने आप में बेहद महतपूर है क्या कुछ जानकारी इसको लेकर देखिए पधान मंत्री के आज बाराणसी के अलावा सिधात नगर में भी दाउरा है वहाँ नौ मेट्टर कालेजों का वो लोकारपन करने वाले हैं और बनारस में तक्रीबन दो हजार से यदिक करोर की जो परियोजनाएं हैं भी लोकारपन होना है निश्चित रूप से अब उत्तर पदेश में दो हजार बाईस में विधान सभा के चुनाव होने हैं और लगातार मुख्यमंत्री के साथ साथ अब धान मंत्री भी उत्तर पदेश में लगातार दोरे कर रहे हैं विधान से उनका घृष जनपद है और जिस तरह से लगातार अगर हम विश्वनात काईडरोर की बात करें बानारस में गंगा की सफाई की बात करें या फिर बानारस को और अत्याद होनी करन करनी की बात करें पिर वहाँ पे जो उन्होंने तमाम एजे सांसत होने के नाते और उसके साथ साथ पदान मत्री होने के नाते अपनी संस्थी शेतर के लिए तमाम योजनाओं उन्होंने शुरू की थी अप मिल्शिक रूब से कहा जाए कि अब वो समय आ गया है कि जो जनता को समर्पित करे और जनता के लिए उस तमाम योजनाओं का लाब शुरू कराने का समय आ गया है तो दानमत्री बनारत में हैं उसके साथ साथ आज वो सिधात नगर में भी है सिधात नगर में इसे वो नौ मेडिकल कालेजों का आज उत्तर पदेश में वो लोकारपड करने वाले हैं उत्तर पदेश के लिए एक बड़ी सौगात है निशित रूप से कहा जाए कि अब समय आ गया है उन काम करने का और काम जो साथे चार वरसों में योगी सरकार ने किये थे वो तमाम कामों का अब जो है पूरा होने के बाद उसका लोकारपान का जो कारिकरम है वो लगातार पहले तो योगी आजितनाथ के दोरा और अब प्रधान मंत्री के दोरा जो बड़ी परियोजनाए है उत्तर पदेश की क्योंकि प्रधान मंत्री उत्तर पदेश से लोगजवा के सांसन है तो वो परियोजनाओं का उज़ात्रन अप्रधानमंत्री जी दौराग स्वाइन किया जा रहा है जी आसी पर जी बेहत कम बचा है विधासभा चुनाव में ऐसे में सरकार की कोशिश यही कि जो तमाम योजनाओं है वो आचा सनहता लगने से पहले लागू कर दी जाए और जरता को इसका सीधा लाब मिल सके इसी कड़ी में हम देख रहे हैं 28 वत और आ है ये प्रधानमंत्री नरीद मोडी का और हमने सीम योगी आधितनाद को भी देखा कई योजनाओं वो लागू कर रहे हैं कई घोशनाओं कर रहे हैं असलिए पहले से ही हाँ निशित रूप से ये बीजेपी की स्टड़ी है अगर यूपी बीजेपी की बात करें और खास्तोर पर जो बीजेपी के राशी संगर नितुत हैं वो भी उनकी विए इसकटजी है कि किसी भी तरफ से नरंदर मोडी को उस्तरफरेश के चुनाओं में आगे किया जाए योगी आज इतना लगातार जंसभाई कर रहे हैं लेकिन पधान मंत्री को भी आगे करकर तमाम यूजनाओं का उर्गाटन किया जाए लोकारपन किया जाए जिससे कहीं ने कहीं जनता के प्रती एक रूजहान जो करंट है वो जिस तरफ से 2017 और 2014 में बना था वो बनता नज जिस तरीके से आज वो आत्मनिर बर्ट यूजना को शुभारम करने जा रहे हैं ने देखा फरवरी में जो बजट पेश किया गया था उसमें ये यूजना लाई गई थी इसकी घोशना की गई थी अब इसका क्रियान वन हो रहा है इसका कितना लाब इसका मिलेगा क्यूंक कि जो सौटेज थी जो बिल्कुल साफ तोर पे दिख रहे थी कि इसकी भारी कमी है उससे लेकर कहीं न कहीं ये पहले से अंदेशा लगाया जा रहा था यूपी गवर्मेंट यानि यूपी सीम योगी आदित ना दौरा की इस पाई सेक्टर पिछवी सरकारों ने बहुत सकता है क्यांकि जन्ता की जो बुरियादी जरूरते हैं वो सबसे पहले उनका स्वस्थ जो है स्वाथ तच्छा हो तो उस दिसामे सरकार ने इन तमाम कामों को किया है मेडिकल कालेज में दाक्टरों की संख्या को बढ़ाने के लिए 900 दाक्टर सब उत्तर पुदेश में ज तो मिश्यत रूप से कहा जाए कि यह सरकार की बड़ी कोशिश है और उसका हेल्स सेक्टर में अब काफी प्रवावी रूप से कहा जाए कि यह बदला देखने को मिलेगा रधार मंत्री नरिंद्र मोधी यहाँ पर वो 9 मेडिकल कॉलेजों का लोकार पर करेंगे तो कारक्रम्बे राजपाल आनंती बेन पटेल और मुख्य मंत्री योग्याद इतनात भी मौजूद रहेंगे